Welcome to TarunIAS. तो आज की क्लास में हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है child labour के ऊपर। इसको हम कंप्रीहेंसिवली डिस्कस करेंगे बहुत सारी रेफरेंसेस को यूज़ करके, जो कि ऑथेंटिक रेफरेंसेस हैं, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस की यूनाइटेड नेशंस की अपनी वेबसाइट्स हो या फिर इंडियन गवर्नमेंट्स की वेबसाइट्स हो, पीआईबी हो, द हिंदू न्यूज़पेपर हो, इन सभी सोर्सेज से child labour के ऊपर एक कंप्रीहेंसिव आर्टिकल हमने आज प्रिपेयर किया है। आप टेबल ऑफ कंटेंट देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम डिफरेंट हेडिंग्स के अंडर डिस्कस करेंगे। लाइक सबसे पहले हम देखेंगे कि child labour की डेफिनेशन क्या होती है, फिर देखेंगे कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है india में, मतलब किस किस स्टेट में सबसे ज़्यादा child labour है, टोटल child labour कितनी है, अलग अलग सेंसेस के दौरान कैसे child labour में चेंजेस आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हम डायग्राम्स के साथ इस पर्टिकुलर हेडिंग के अंडर डिस्कस करेंगे। फिर हम देखेंगे कि india में जो child labour है उनके कॉजेज़ क्या हैं। ये सारे कॉजेज़ को हम डिस्कस करेंगे एक एक करके। उसके बाद child labour के हमारी इकोनॉमी पे, हमारे सोसाइटी पे, पॉलिटिक्स पे, इन सब पे क्या-क्या असर पड़ते हैं, तो वो सब जो है हम इम्पैक्ट्स अलग-अलग हेडिंग्स के अंदर डिस्कस करेंगे। उसके बाद इंटरनेशनल लेवल पे, क्योंकि child labour की जो प्रॉब्लम है that is almost universal in developing and least developed countries. So international level पे जो मेजर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं उनको हम देखेंगे, और साथ ही साथ नेशनल लेवल पे india के अंदर गवर्नमेंट ने क्या-क्या इनिशिएटिव लिए हैं, आवर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india उसके अंदर क्या-क्या ऐसे प्रोविजंस हैं जो child labour को डिस्करेज करता है। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या चैलेंजेस हैं child labour को एकदम अगर हमें एलिमिनेट करना है, ख़त्म करना है, तो क्या-क्या चैलेंजेस हमें फेस करने पड़ सकते हैं। और उसके बाद हम अपनी कुछ सुजेशन देंगे जिससे कि जल्दी से जल्दी child labour की जो प्रॉब्लम है हम उसको ख़त्म कर सके। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद हम कुछ मेन से रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। So this is going to be our class. ये सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे। I hope कि इतना सब एक ही टॉपिक के ऊपर आपको एक ही जगह पे नहीं मिलेगा। आ, इसके पीडीएफ फ्रेंडली नोट्स भी अवेलेबल हैं। आप वो TarunIAS के जो ऑनलाइन और ऑफलाइन स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट भी अवेलेबल है। तो आप भी जुड़िए TarunIAS से। सबसे पहले हम देखते हैं कि child labour का मतलब क्या होता है। तो child labour का जो बेसिक मीनिंग है वो ये है कि employment of children in any form of work that deprives them of their childhood potential, dignity and is harmful to their physical and mental well-being. तो कोई भी ऐसा काम जिससे एक child के जो उन, उसका जो पोटेंशियल है या उसका जो चाइल्डहुड है उसको असर पड़े और साथ ही साथ उसकी फिजिकल और मेंटल हेल्थ पे भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अगर असर पड़ता है तो इस तरह के काम को हम बोलते हैं child labour. फिर भले ही वो एक डोमेस्टिक अपने घर में अगर कोई कॉटेज इंडस्ट्री है या पेरेंट्स का कोई काम है, अगर उसमें भी वो बच्चा इन्वॉल्व है तो भी वो child labour की डेफिनेशन के अंडर आ जाएगा। अगर वो पर्टिकुलर वर्क उस पर्टिकुलर बच्चे के चाइल्डहुड को, उसके पोटेंशियल को अगर प्रॉपर बच्चा खेलेगा कूदेगा नहीं, अपनी एजुकेशन प्रॉपर वे में नहीं करेगा, तो definitely it is going to affect his potential in future. और साथ ही साथ अगर उसकी फिजिकल डेवलपमेंट या फिर मेंटल डेवलपमेंट पर किसी भी तरह का नेगेटिव असर पड़ता है तो इस तरह के काम को हम बोलते हैं कि ये child labour की डेफिनेशन के अंडर आता है। उसके बाद जो मैग्नीट्यूड है child labour का क्या है, अगर हम, क्योंकि हमारे पास जो लेटेस्ट सेंसस है वो 2011 का है, तो उसके अकॉर्डिंग जो फिगर्स आई हैं उसमें एक अच्छी बात यह है कि 2001 में जितना child labour था वो कम हुआ है 2011 में। तो अगर 2001 में करीब 12.5 million children were involved in the child labour, Uh, by 2011 this reduce this particular figure was reduced by around 2.5 million. So according to 2011 census, the total number of child labor in India is approximately 10 million. 10 million means 1 crore बच्चे अभी भी child labor जैसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। दूसरा जो फैक्ट है जो सेंसस हमें बताता है वो ये कहता है कि जो child labour की प्रॉब्लम है वो रूरल एरियाज में कम है जबकि अर्बन एरियाज में बड़ी है। अर्बन एरिया में न सिर्फ ज्यादा है बल्कि 2001 के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो अर्बन एरिया में जो child labour है वो एक्चुअली में इंक्रीज हुई है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज अर्बन एरिया में है, आ, उनको चीप labour चाहिए तो ऑब्वियसली चीप labour में child labour की रिक्रूटमेंट सबसे ज़्यादा की जाती है। तो ये कुछ फैक्ट हैं अकॉर्डिंग टू द सेंससेस। एक कि total number of children according to the census 2011 in India who are involved in child labor is around 10 million. It has decreased from 12.5 million, which was a figure according to the 2001 census. Secondly, there are more child who are in, involved in child labor related activities in urban areas than in rural areas, and this percentage has actually increased over the 2001 census. Secondly, uh, this particular diagram is very important as far as your prelims is concerned. तो इसमें ये बताया गया है कि कौन-कौन सी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिसमें सबसे ज्यादा child labour इन्वॉल्व है। तो इस पर्टिकुलर डायग्राम के अकॉर्डिंग जो एग्रीकल्चरल labour है इस काम में सबसे ज्यादा चिल्ड्रन इन्वॉल्व है, उसके बाद कल्टीवेटर्स में और उसके बाद हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज में। तो ये तीन मेजर इंडस्ट्रीज हैं जहां सबसे ज्यादा child labour कंसंट्रेटेड है।
उसके अलावा सेम फिगर सेम तरह के फैक्ट हैं कि अलग अलग सेक्टर्स में जो child जो चिल्ड्रन काम कर रहे हैं उनका प्रपोर्शन क्या है। तो प्रीलिम्स के लिए आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसमें, ये आपको ध्यान में रखना है। इससे कोई भी स्टेटमेंट्स बना के आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एग्जाम में भी आप ऐसी सिंपल डायग्राम्स ड्रा कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें ड्रा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन सिंपल बेसिक डायग्राम्स आप इसमें से क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग कौन सी ऐसी स्टेट्स थी जहां सबसे ज़्यादा child labour कंसंट्रेटेड थे। तो इस फिगर के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में, it is followed by Bihar, then Rajasthan, then Maharashtra and finally Madhya Pradesh. तो ये पांच ऐसी स्टेट्स हैं जब जहां सबसे ज़्यादा child labour जो है कंसंट्रेटेड है। तो देखिए, आप यूपीएससी की तैयारी कर रही हैं, यूपीएससी में जरूरी नहीं है कि वो ऐसे पूछ ले कि सबसे ज़्यादा child labour कहाँ है या सबसे कम कहाँ है। यूपीएससी कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा, जैसे सपोज उसने दे दिया कि which of the following constitute the five states where most of the child labour is concentrated, तो वो एबीसीडी करके चार ऑप्शन दे सकता है, पांच स्टेट्स के नाम होंगे लेकिन हर एक ऑप्शन में अलग अलग कॉम्बिनेशन होगा और आपको एग्जैक्ट कॉम्बिनेशन चुनना होगा। दूसरा वो ये कर सकता है, सपोज ये इनकी परसेंटेज दे रखी है तो इस परसेंटेज को आप देखिए, एक तो ये पूछ सकता है child labour in the state having the highest child labor is almost double than the second uh, state having the second highest child labor. तो एक क्वेश्चन ऐसे भी क्रिएट कर सकता है कि वो स्टेट जहां सबसे ज्यादा child labour पाई जाती है उसमें child labour की जो संख्या है वो दूसरी सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो स्टेट है उससे डबल है। दूसरा ऐसे क्वेश्चन क्रिएट किया जा सकता है कि इस अगर परसेंटेज को आप काउंट करें तो ऐसे स्टेटमेंट बन सकती है कि जो पहली पांच मेजर स्टेट्स हैं जहां child labour की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है उसमें actually 50% of the child labour जो है वो कंसेंट्रेटेड है। तो आपको देखना है कि ये क्या मिलके 50% बन रहा है या उससे कम है। तो इस तरह से यूपीएससी जो है आपसे एनालिटिकल वे में आपको चा, वो चाहती है कि आप एनालिसिस करें, आप मेयर फैक्ट्स को देख के उसको क्रैम ना करें। तो इस तरह से आपको यूपीएससी की प्रिपरेशन करनी है। मटेरियल सबके पास यही है, डायग्राम सबने यही देखी होगी, टेबल यही पढ़ा होगा, लेकिन इसको एनालिसिस कैसे करना है वो आपको सीखना है। उसके बाद कॉजेज क्या हैं child labour के, तो सबसे पहला कॉज जो है poverty. इस कंटेक्स्ट में यह भी बोला जाता है कि child labour is both a cause and consequence of poverty. Child labour के कारण भी poverty होती है और poverty के कारण भी child labour हो रही है। तो अगर बच्चे गरीब घर से आ रहे हैं तो उनको फोर्स किया जाता है कि वो कुछ काम करें, और अगर बच्चे पढ़ाई छोड़ के अगर काम करते हैं और उनकी फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ पे असर पड़ता है तो आने वाले समय में जब वो बड़े होते हैं तो ऑब्वियसली उनके पास अच्छा काम नहीं मिलेगा उनको, because of lack of education, lack of skills. Again वो साइकिल रिपीट होगा, they will remain poor और they will and they will force their own children to do the same work. So this way poverty is both a cause and consequence of child labor. Lack of access to education, हम जानते हैं हालांकि गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफ india ने पिछले 10 से 20 सालों में बहुत एडवांस, एडवांसमेंट की है, specially providing access to the education. Uh, uh, the previous government, it has it, it enacted the Right to Education Act, providing free and compulsory education to all the children between 6 and 14 years of age, and made this particular right a fundamental right under Article 21A of the Constitution as well. तो ये सारी चीजें तो हैं, लेकिन फिर भी जो ग्राउंड रियलिटी होती है वो अक्सर डिफरेंट होती है। न सिर्फ लैक ऑफ एजुकेशन है, but also there is a lack of proper good quality education, specially in the government school. तो ये एक मेजर कारण है कि बच्चे, अ, उस, अ, पेरेंट्स भी इतना एक्साइटेड नहीं होते हैं कि बच्चों को स्कूल भेजें। उनको पता है कि, अ, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है और कुछ खास उनके बे-, बच्चों की लाइफ में चेंज आने वाला नहीं है। तो ये भी एक रीज़न है india में child labour होने का। सोशल एंड कल्चरल नॉर्म्स, अब आपने देखा होगा बहुत सारी ऐसी हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज हैं, कॉटेज इंडस्ट्रीज हैं, जहां बच्चों से ये एक्सपेक्टेशन की जाती है कि वो बिजनेस भी सीखें, बिजनेस की स्किल्स को समझें बहुत कम एज से। तो ये भी एक रीजन है खास करके रूरल एरियाज में कि बच्चे child labour जैसे प्रोफेशन में जा रहे हैं। वीक लेजिस्लेटिव एनफोर्समेंट, तो ये सारी चीजें होने का एक मेन रीजन है कि हमारे पास लॉज हैं, हमारे पास एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, लेकिन पॉलिटिकल विल नहीं है उनको एनफोर्स करने की, और ये एटीट्यूड हमें बदलना पड़ेगा अगर हमें child labour के मेनेस को हमारी कंट्री से एलिमिनेट करना है तो। Then migration and urbanisation, urban rural areas में इतनी जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं है, इसलिए लोगों को अर्बन एरियाज में माइग्रेट करना पड़ता है। अर्बन एरियाज में cost of living in comparison to rural areas is huge. तो इस कंटेक्स्ट में जो, अ, बच्चे हैं, they are forced to do, uh, to do some work and help their parents in getting some extra money. तो माइग्रेशन एंड अर्बनाइजेशन भी एक इंपॉर्टेंट रीजन है india के कंटेक्स्ट में और डेवलपिंग कंट्रीज के कंटेक्स्ट में, one of the reasons for the child labour. उसके बाद फैमिली सर्कमस्टांसेस, तो इतना मेजर रीजन नहीं है, लेकिन फिर भी आप अज्यूम कर सकते हैं। आपने देखा है कि कल्टीवेटर्स के जो कल्टीवेटर्स का जो प्रोफेशन है उसमें child labour बहुत ज़्यादा है। तो इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि अगर पेरेंट्स किसी कारण से इतने फिट नहीं रह पाते हैं कि वो एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर जैसा प्रोफेशन कर सके because it needs a very hard labour, तो बहुत कम एज में बच्चों को वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेनी पड़ती हैं। अगर उनके पेरेंट्स किसी कारण से अनफिट हो जाते हैं या डिसेबल हो, हो जा रहे हैं, तो इस केस में भी बच्चों को फैमिली सर्कमस्टांसेस के कारण स्कूल एजुकेशन छोड़ के उनको बिजनेस और इस तरह के प्रोफेशन में आना पड़ता है। डिमांड फॉर चीप labour, तो ये अर्बनाइजेशन का एक बहुत बहुत बड़ा नेगेटिव इफेक्ट है। अ, अ, लोग माइग्रेट करते हैं अर्बन एरियाज में और वहाँ जो है चीप labour की डिमांड बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज हैं, लेकिन उनकी कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाने के लिए they hire cheap labour in the form of child, in the form of children. उनको पैसे भी कम देने पड़ते हैं क्योंकि उनके पास कोई स्किल नहीं होती है, लेकिन उनका काम चल रहा है और चिल्ड्रन की जो child labour का मैनेस है वो बढ़ रहा है। अभी इम्पैक्ट क्या हो रहे हैं child labour के, तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहला असर उनकी एजुकेशन पर पड़ता है। फ्री एजुकेशन होने के बावजूद भी बहुत सारे बच्चे, जो हमने सेंसस का डाटा देखा ही है, around 10 million means 1 crore children are out of schools and engaged in one और अदर फॉर्म ऑफ वर्क। दूसरा, हेल्थ से रिलेटेड बच्चों का जो, जो पीरियड है उसमें उनकी बॉडी की, उनकी ब्रेन की सबसे ज़्यादा ग्रोथ होती है। अगर इस पीरियड में उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, प्रॉपर स्किल सीखने का मौका नहीं मिलेगा, तो वो आने वाली लाइफ में भी दोबारा से ये सब चीज़ें नहीं कर पाएंगे। तो उनकी हेल्थ पर भी, अगर बच्चों को आप हैजर्डस इंडस्ट्रीज में एम्प्लॉय कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि उनकी हेल्थ पे कितना बुरा असर पड़ने वाला है। साइकोलॉजिकल वेलबींग, अगर बच्चे, you know, बच्चों का जो, uh, जो माइंड है वो एकदम अलग रहता है। अगर आप उन पे इतना प्रेशर डालेंगे, they are doing the work which are meant to be done by the adults, तो आप सोच सकते हैं कि उनके साइकोलॉजिकल लेवल पे क्या असर पड़ेगा। उनकी अलग से नीड्स हैं, उनके अलग से uh, समाज को देखने का एक नज़रिया होता है। आप इतनी कम एज में अगर उनको इस तरह से फोर्स करेंगे child labour के लिए, तो क्या उनकी डेवलपमेंट पे, मेंटेलिटी पे असर पड़ेगा, आप सोच सकते हैं। इंटरजनरेशनल poverty, अगेन अगर बच्चे को आप जल्दी ही child labour जैसी सिचुएशन में डालेंगे तो एजुकेशन, हेल्थ, साइकोलॉजिकल वेलबींग कुछ भी उसका अच्छा नहीं होगा। बड़े होके जो है ये जो वो परिवार शुरू करेगा वो भी पुअर ही रह जाएगा, क्योंकि उसके पास ना तो एजुकेशन है ना कोई खास स्किल है। तो उनके जो बच्चे होंगे ऑब्वियसली उनको भी, because they are from a poor families, they have to do the work instead of going to the schools. तो ये साइकिल रिपीट करता रहेगा, तो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन ये poverty जो है वो फैलती रहेगी। इकोनॉमिक इम्पैक्ट, अगर आप जानते हैं कि india is presently having a so-called demographic dividend. It means India has such a large number of young population. Young population, if they are utilized properly, if they are uh, given proper skills, education, health, then they can actually move our countries uh, very fast as far as the economic development is concerned. क्योंकि हर एक काम तो करना तो आखिर ह्यूमंस नहीं है, लेकिन वहीं आप देखिए अगर ह्यूमंस के पास स्किल नहीं होगी, उनके पास टैलेंट नहीं होगा, उनकी हेल्थ इतनी अच्छी नहीं है, तो वो इकोनॉमी में क्या कंट्रीब्यूट करेंगे। तो अगर आज की बच्चों की जनरेशन को आप child labour में लगा रहे हैं तो वो स्किल्स कैसे लेंगे? वो तो बस उनको बड़े होकर सिर्फ मिनाइल जॉब्स ही करनी है, इसके अलावा तो वो कुछ नहीं कर पाएंगे। So it is a waste of our resources. तो इकोनॉमिक इम्पैक्ट जो है, अगर हम इसको मनी की टर्म में काउंट करें, it would be billions of dollars for India. Social development, government के बहुत सारे एम्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे ऐसे गोल्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ने गवर्नमेंट को बोला है कि आपको इसको पूरा करना है। लेकिन आप खुद सोचिए, अगर बच्चे child labour जैसे प्रॉब्लम में फंसे होंगे, then how will we bring into fruit those goals by the government. तो अगर गवर्नमेंट को जेंडर पैरिटी लेके आनी है, गवर्नमेंट को सोशल डेवलपमेंट करनी है, गवर्नमेंट को बच्चों में माल न्यूट्रिशन कम करनी है, तो ये तभी पॉसिबल होगा जब वो child labour के प्रॉब्लम में इन्वॉल्व ना हो, वो प्रॉपर स्कूल जाए ताकि हम उनको टारगेट कर सकें, जो वेरियस डिसीजेज हैं, जो वैक्सीनेशन हैं, वो सब उनको दी जा सके। अगर ये नहीं होगा तो जो सोशल डेवलपमेंट है हमारी कंट्री की, जो डिफरेंट इंडिसेस हैं सोशल डेवलपमेंट से रिलेटेड, जिसमें हमारा जो रैंक है वो कोई, कोई इतना खास अच्छा नहीं आता है, तो वो कैसे ठीक होगा। उसके बाद ह्यूमन राइट्स वायलेशन, तो जो पढ़ना, बचपन को अच्छे से जीना, पूरी ग्रोथ, हेल्थी डेवलपमेंट, एक अच्छा माहौल जिसमें किसी तरह का हैजर्डस मटेरियल ना हो, ऐसी एनवायरनमेंट, तो ये सब जो है बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं। लेकिन अगर आप बच्चों को child labour में लगाते हैं, then you are exposing that particular children to such environment and it is a violation of the human rights. उसके बाद इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पे क्या-क्या किया गया है, तो सबसे पहले इंटरनेशनल प्रोविजंस में हम ब्रीफली कुछ देखते हैं, जैसे United Nations Convention on the Rights of the Child. तो यूनाइटेड नेशंस ने पहल की, उसने इस कन्वेंशन को अडॉप्ट किया, तो ऑब्वियसली जो कंट्रीज यूनाइटेड नेशंस का पार्ट है, ऑलमोस्ट यूनिवर्सल मेंबरशिप है, तो उनको भी इसको फॉलो करना पड़ा। इसको, इसमें बेसिकली यूनाइटेड नेशंस चाहता है कि जो बच्चों की, एक तो आप poverty एलिविएशन के प्रोग्राम्स लेके आए ताकि बच्चों को child labour ना करनी पड़े, और दूसरा जो बच्चे किसी भी फॉर्म में, क्योंकि एकदम से सब कुछ तो ठीक नहीं होगा, तो जो बच्चे अभी child labour में इन्वॉल्व है, आप ये ध्यान रखिए कि वो हैजर्डस वर्क में, लाइक माइंस में या दूसरी इंडस्ट्रीज में, जहां, जहां उनको आ, किसी तरह का फिजिकल हार्म हो सकता है because of the use of instruments and because of the pollution, तो ऐसी इंडस्ट्रीज में आप बच्चों को ना लगाएँ। देन इंटरनेशनल labour ऑर्गेनाइजेशन की बहुत सारी इंपॉर्टेंट कन्वेंशंस हैं, उनमें से दो कन्वेंशंस बहुत खास हैं जो स्पेशली child labour से जुड़ी हुई हैं। तो india ने भी इन दोनों कन्वेंशंस को अडॉप्ट किया है। एक कन्वेंशन ये कहती है कि बच्चों को हैजर्डस वर्क में आपको नहीं डालना है। दूसरा कन्वेंशन जो india ने अडॉप्ट की है इंटरनेशनल labour ऑर्गेनाइजेशन की, उसमें आ, हर कुछ समय के बाद जो मिनिमम एज है बच्चों के काम करने की उसको हमें बढ़ाते रहना है because of the adoption of a convention from the International Labour Organization, क्योंकि India इंटरनेशनल labour ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है और इसकी बहुत सारी, सारी तो नहीं लेकिन बहुत सारी कन्वेंशंस india ने अडॉप्ट की हुई हैं। दो कन्वेंशंस ऐसी हैं <clears throat> जो कि स्पेशली child labour को अफेक्ट करती हैं। उसमें एक कन्वेंशन कहती है कि आपको कुछ समय के इंटरवल में जो मिनिमम एज है बच्चों की उसको बढ़ाना है, और दूसरी ये कहती है कि बच्चों को हैजर्डस इंडस्ट्रीज में आपको काम नहीं करने देना है। उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है। अगर आप गोल 8.7 देखेंगे तो उसमें क्लियरली मेंशन है कि चिल्ड्रन की जो प्रॉपर डेवलपमेंट है वो कंट्रीज का एम होना चाहिए और child labour को हमें किस जैसे भी हो सके उसको डिस्करेज करना है। तो ये कुछ प्रोविजन है इंटरनेशनल लेवल पे जो child labour को डिस्करेज करने में मदद कर रहे हैं। उसके बाद नेशनल लेवल पे india ने क्या क्या कर क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं। तो सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ india में बहुत ब्रीफली हम देखेंगे कि under article 21 A right to education, कोई भी बच्चा अगर 6 से 14 साल की एज के बीच में है सो इट इज उसको फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड की जाती है free of cost by the state state and central governments. तो किसी भी स्कूल में जो है वो बच्चे को 6 से 14 साल के बीच में अगर उसकी एज है तो वो फ्री एजुकेशन उसको अवेलेबल है। उसके बाद एक और प्रोविजन है अंडर आर्टिकल 24, जो बच्चे 14 साल से कम उम्र के हैं उनको हैजर्डस एरियाज में, हैजर्डस इंडस्ट्रीज में एम्प्लॉय नहीं किया जा सकता है। तो ये कुछ प्रोविजंस हैं under the constitution of India. Directive principle state policy में भी कुछ प्रोविजंस हैं जो कि डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली child labour को एड्रेस करते हैं। वो कौन से हैं वो आपको इसमें शामिल करने हैं। Child labour prohibition and regulation act है, तो बेसिकली इस एक्ट के अंदर हम क्या कर रहे हैं कि वो बच्चे जो आ, आ, अभी पहले तो इस एक्ट का ये एक प्रोविजन है कि बच्चों को हैजर्डस इंडस्ट्री से दूर रखना है, एंड सेकेंडली अगर कुछ बच्चे जो 14 साल से ऊपर हैं, 14 से 18 साल के बीच में है, अगर वो दूसरी इंडस्ट्रीज में या इवन समवट हैजर्डस इंडस्ट्री में भी काम कर रहे हैं तो ऐसी इंडस्ट्रीज को हम रेगुलेट करें।
राइट टू एजुकेशन है जिसके अंडर 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन दी जाती है by the central and state governments. National policy on child labour, तो इस पॉलिसी के बेसिकली एम क्या है? child labour को एड्रेस करना, कैसे? Through poverty alleviation programme and education of the children. एक तरफ से poverty को एलिमिनेट किया जाएगा ताकि बच्चों को मजबूरी में स्कूल ना छोड़ना पड़े, और दूसरी तरफ उनको, अ, एक्सेस दी जाएगी स्कूल्स में ताकि वो स्कूल्स में जाएँ। उसके साथ साथ उनको जितने भी सरकार की स्कीम्स हैं, प्रोविजंस हैं जो स्कूल के थ्रू हम ऐसे बच्चों को टारगेट कर सकते हैं वो भी किया जा सके। तो बेसिकली ये दो मेन प्रोविजन है इस पर्टिकुलर पॉलिसी के। Then national child labour project, तो national national child labour project जो है वो, अ, labour ministry, the union labour ministry of India, इसका इनिशिएटिव है। इसमें वो क्या कर रही है कि अराउंड, अ, अगर हम सेंसस 2011 की बात करें तो करीब 40 मिलियन ऐसे बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जाते हैं। तो ऐसे बच्चों को ये प्रोजेक्ट टारगेट करता है। ऐसे बच्चों को वोकेशनल एजुकेशन, स्किल एजुकेशन और दूसरी तरह की एजुकेशन देके इनको किसी ना किसी तरह से किसी कोई खास स्किल दी जाती है ताकि ये अपने पैरों पे खड़े हो सके। तो बेसिक एम जो है नेशनल child labour प्रोजेक्ट का वो ये है कि आउट ऑफ स्कूल जो चिल्ड्रन है उनको किसी की, किसी ना किसी तरह की वोकेशनल या फिर अदर स्किल दी जा सके। Then integrated child development services scheme, अ, हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं। इसमें बेसिकली ये किया जाता है कि चिल्ड्रन की जो हेल्थ रिलेटेड एस्पेक्ट है उनको एड्रेस किया जाए। माल न्यूट्रिशन हो गया या कुछ खास तरह के डिसीजेज जो बच्चों को होते हैं उनकी वैक्सीन उनको लग रही है नहीं लग रही, तो इस तरह के हेल्थ और सोशल एस्पेक्ट है जो बच्चों के, उनको ये चीज एड्रेस करती है। Then we have national human rights commission, तो चिल्ड्रन आर आल्सो ह्यूमंस, तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन भी सुओमोटो कोई भी एक्ट, कोई भी एक्शन ले सकता है अगर उसको लग रहा है कि कहीं child labour का प्रोविजन या उसके जो वेरियस लॉज एंड एक्ट्स हैं वो वायलेट हो रहे हैं। तो india में national human rights commission already है। तो ये था हमारा लेसन। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो टाइम के रिस्ट्रिक्शन के कारण हम क्लास में तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन, अ, पूरे कंप्रीहेंसिव नोट्स आपको अवेलेबल करवाए गए हैं। अ, ये बहुत बहुत सिंपल लैंग्वेज में बहुत सारी रेफरेंसेस को यूज करके इनको कंपाइल किया गया है। आपके पास टेबल ऑफ कंटेंट है ताकि आपके दिमाग में पूरा स्ट्रक्चर हो। आप ऐसे लिख रहे हैं या मेंस का आंसर लिख रहे हैं, आपको सोचिए अगर इस तरह का टेबल आपके माइंड में होगा तो आपको आंसर फ्रेम करने में बहुत आसानी होगी। क्वेश्चन देखते ही आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपकी कौन से हेडिंग के अंडर आपको ये मटेरियल लेके अपने आंसर को फ्रेम करना है। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत बहुत जरूरी है, प्रीलिम्स में इंपॉर्टेंट है, उसको हमने एज ए डायग्राम इसमें शामिल किया है। वो डाटा को आप याद रखिए कि 2001 से 2011 में क्या चेंजेस हुए हैं child labour के कंटेक्स्ट में, कौन-कौन सी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जहां सबसे ज्यादा child labour इन्वॉल्व है, कौन सी ऐसी स्टेट्स हैं जहां child labour की प्रॉब्लम सबसे ज्यादा सेवियर है।
तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। <clears throat> उसके बाद right to education act, constitution में कौन-कौन से प्रोविजन है, ये सब प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें जो हैं पूरी अच्छे से डिटेल में हमने इन नोट्स में शामिल की हैं। उसके अलावा आपको मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के लिए हमने एक क्वेश्चन क्रिएट किया है। The question is what are the factors that perpetuate child labour in India. तो हमने 7 से 8 ऐसे फैक्टर डिस्कस किए हैं कि what are the causes of child labour in India. तो आप आसानी से इस पार्ट का आंसर दे सकते हैं। And what policy measures can effectively address this issue considering its multifaceted nature. तो कौन-कौन से पॉलिसी मेजर हम ले सकते हैं जिससे हम इस प्रॉब्लम को एड्रेस कर सकें। तो इस पार्ट में आपने दो चीजें देनी है। एक तो आपका सोल्यूशन पार्ट कि आप क्या सजेस्ट करते हैं, जैसे हमने देखा कि लॉज तो हैं लेकिन उनकी एनफोर्समेंट इतनी अच्छी नहीं है, तो वो आपको बताना है। इसी तरह से जो गवर्नमेंट की दूसरी स्कीम्स है उसमें क्या-क्या कमी है, उस कमी को कैसे दूर कर सकते हैं, वो आपको इसमें एड्रेस करना है। तो इस तरह से गवर्नमेंट का भी कि हाँ गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है लेकिन इसके साथ इसमें ये भी किया जा सकता है, इस तरह से आपका पॉजिटिव आंसर होना चाहिए। उसके अलावा एक सेकंड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन तो basically issues relating to poverty and hunger जो जीएस मेंस 2 का पार्ट है उसमें पूछा जाएगा, लेकिन ये जो सेकंड क्वेश्चन है ये आपका जीएस पेपर 4 यानी कि एथिक्स के पेपर में भी एक 100 वर्ड्स के, अ, एज ए क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। Child labour is both a cause and consequence of poverty comment. तो आप इसकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए। इसके मॉडल आंसर जो है, अ, TarunIAS की कंटेंट टीम प्रिपेयर करती है, वो अवेलेबल है। आप अगर चाहते हैं ये सारे रिसोर्सेज आपको भी अवेलेबल हों तो आप TarunIAS से जुड़िए। आप ऑफलाइन नहीं करना चाहते, दिल्ली में नहीं आ सकते, तो आप ऑनलाइन भी हमसे जुड़ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। Keep watching, thank you.